नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से STOCKS बढ़िया कर सकते हैं, NIFTY/BANK NIFTY का सेटअप क्या रह सकता है और किस तरीके से हम लोग मार्केट को ट्रेड कर सकते हैं, जिस तरीके से हम लोगों ने आज एक हेवी गैप डाउन ओपनिंग देखी है एंड उसके बाद एक नीचे से एक बाइंग आते हुए हम लोगों ने देखने को मिली है। जैसे कि हम बात करें अपनी प्रीवियस STOCKS की, मतलब जो आज हम लोगों ने ट्रेड्स लिए तो हम लोगों ने टोटल पांच STOCKS आप लोगों को रिकमेंड करे थे। पांच STOCKS में से मैंने आपको बताया था और आपको Telegram पे भी मैसेज करा गया था कि एक ह्यूज गैप डाउन आ रहा है, सो जो बाइंग लेवल बोला अगर वो लेवल क्रॉस करे तभी आपको अपना बाय सेटअप को जनरेट करना है। सो पांच STOCKS में से हम लोगों ने देखा पांचों में तो एक गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली, तो हम लोगों ने कोई ट्रेड नहीं लिया। उसके बाद हम लोगों ने आपसे बोला था कैपली पॉइंट एक बढ़िया सा ब्रेकआउट दिया, साढ़े पांच परसेंट की मूवमेंट दी, जो स्टॉक मैंने आप लोगों को रिकमेंड करा था एंड वो स्टॉक मैंने आप लोगों को कुछ टाइम पहले अपने Telegram पे भी स्विंग trading के पर्पज से दे रखा था। तो उसने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करा एंड हमारा भी पोर्टफोलियो ग्रीन में हो गया था। उसके अलावा हम बात करें अपोलो हॉस्पिटल की, तो अपोलो हॉस्पिटल भी हमारे बाय लेवल पे आया, हम लोगों ने बाय करा एंड बहुत बढ़िया टारगेट्स हम लोगों को देखने को मिले उस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर भी। सो, उसमें से अगर हम हटाएं दो स्टॉक तो तीन स्टॉक बचते हैं और वो तीनों स्टॉक नीचे गैप डाउन ओपनिंग ही थे, तो उसमें बाइंग लेवल हम लोगों को देखने को नहीं मिला। ठीक है, सो ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूं विन रेशियो की तो हमारा विन रेशियो पूरा हंड्रेड परसेंट था एंड ऑलमोस्ट हम लोगों ने सारे टारगेट्स अचीव करे थे। ठीक है, सो ज्यादातर मैं क्या सुनता हूं, मैं आप लोगों को ना बात क्लेरिफाई कर देता हूं कि आप लोगों को बाद में प्रॉब्लम ना आए और ये चीजें ना कमेंट सेक्शन में लिखी नहीं जाती है। ठीक है, आप लोगों ने बोला सर आपके सारे STOCKS नीचे चले गए और कुछ लोगों ने तो वो नीचे जब गए थे तो वहां पर भी उन लोगों ने ट्रेड्स बनाना स्टार्ट कर दिए। देखिए अगर आप लोग trading कर रहे हैं, अगर मैं आप लोगों को एक बाय लेवल दे रहा हूं तो दैट मीन्स कि आप लोगों को उसी लेवल पे बाय करना है। ये नहीं है कि अगर आपको कोई स्टॉक रिकमेंड करा जाता है तो आपको आंखें बंद करके उसमें बाय कर लेना चाहे कि वो लेवल आया भी ना हो। ठीक है, आपको थोड़ा अपने हिसाब से भी देखना पड़ेगा क्योंकि इवेंचुअली आपका पैसा लग रहा है, मेरा पैसा नहीं लग रहा है उस चीज में। मैं तो सिर्फ आपको रिकमेंड कर रहा हूं कि ये देखिए ये स्टॉक आप बाय कर सकते हैं या अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। पूरा का पूरा डिसीजन आपका होना चाहिए। तो वो अगर आपका डिसीजन है तो जो चीज मैं पूरा बोल रहा हूं उस तक तो पूरी आप बात सुना करेंगे। ठीक है, जब कोई बाय लेवल बोला जा रहा है तो बाय लेवल पे पूरा ध्यान दिया करिए। जब वो ब्रेकआउट हो या बाय लेवल के ऊपर जाए तो बाय बनाया करिए, exact target stop loss maintain करा करिए। ये नहीं है कि अगर स्टॉक हमारे लेवल पे नहीं पहुंचा, हमारे बाय लेवल पे या सेल लेवल पे नहीं पहुंचा तो आप लोग बोलना स्टार्ट कर देंगे सर आपके STOCKS चले नहीं। देखिए इससे ह्यूज गैप डाउन के बाद आपको डेफिनेटली पता था कि सारे STOCKS ही गैप डाउन ओपनिंग होंगे। एंड एक क्वेश्चन और था कि सर आ, अगर आपको लगता है कि मार्केट डाउन साइड में है, अगर आप खुद ही बताते हो कि मार्केट डाउन साइड में है तो आप बाय के लिए STOCKS क्यों देते हो?
आप देखिएगा जब भी मैंने आपको कल के STOCKS भी रिकमेंड करे होंगे तो पांचों के पांचों STOCKS मैंने आपको स्विंग trading के लिए दिए थे, बट मैंने बोला था कि इंट्राडे में भी वर्क कर सकते हैं। अब बात करें अपोलो हॉस्पिटल की, 165 रुपीस की मूवमेंट देकर गया और बहुत बढ़िया हमारे पोर्टफोलियो में प्रॉफिट शो कर रहा है। अगर मैं बात करूं कैपली पॉइंट की, साढ़े पांच परसेंट की अपमूव देकर गया, बहुत बढ़िया पोर्टफोलियो में ग्रीन शो कर रहा है। क्यों शो कर रहा है? क्योंकि हम लोगों ने वहां पर होल्डिंग्स बना रखी हैं, ठीक है। अपोलो हॉस्पिटल जिस लेवल पे बताया गया था, मैंने आपको साथ में स्विंग trading का भी टारगेट बताया था, बट मैंने इंट्राडे के लेवल्स आपको बताए थे बिकॉज आप इंट्राडे में काम करना प्रेफर करते हैं, ठीक है। सो डोंट वरी, अब मार्केट चाहे गिरे चाहे मार्केट बढ़े, मैं कोशिश करूंगा सेल साइड के भी STOCKS रखूं और बाय साइड की भी रखूं। मैंने आज तक सेल साइड के ज्यादातर फाइंड नहीं करे क्योंकि मैं सेल साइड में ट्रेड नहीं करता, बट डेफिनेटली अगर आप लोग कह रहे हैं तो मैं सेल साइड में भी फाइंड करने की कोशिश करूंगा। बट इसका मतलब ये नहीं है कि अगर बाय साइड में मार्केट जा रही हो तो आपको डेफिनेटली सेल साइड पे के STOCKS को ही ट्रेड करना है, जबकि वो उस लेवल पे पहुंचे ना हो, ठीक है। आपको ये पांच STOCKS इसीलिए प्रोवाइड कराए जाते हैं कि अगर कोई स्टॉक हमारे लेवल तक नहीं पहुंचे और दूसरा पहुंच रहा हो तो हम उस पर ट्रेड करें, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको माइंड में रखनी पड़ेगी जब भी आप मार्केट पे ट्रेड करने के लिए जाएं, ठीक है। ये छोटी छोटी मिस्टेक्स जो होती है ना, वो आपके प्रॉफिट को लॉसेज में कन्वर्ट कर सकती है, ओके। सो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड बढ़ते हैं अपने चार्ट्स की तरफ और देखते हैं कौन से STOCKS बढ़िया कर सकते हैं। निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप की डेफिनेटली बात करते हैं, बट जब तक अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली कर सकते हैं। कल के STOCKS मतलब आज जो हम लोगों ने ट्रेड लिए थे बेस्ट STOCKS थे, चाहे मार्केट जितनी भी गिरी हो, ठीक है। सो अभी तक आप लोगों ने हमारे INSTAGRAM को फॉलो नहीं करा तो वहां जाके भी फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मैं डेली दो STOCKS एडिशनल बताता हूं एंड वहां पर आप लोगों को और बेनिफिट्स प्रोवाइड हो सकता है, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग अपने चार्ट सेटअप पे आ चुके हैं एंड यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले स्टॉक की जिसका नाम है DIXON। DIXON के बारे में बात करेंगे एंड ये पर्टिकुलर स्टॉक मैंने अपने INSTAGRAM पे भी आप लोगों को रिकमेंड करा था, बट अगर आप देखेंगे कि क्लोजिंग जो इसकी ओपनिंग हुई थी वो एक ह्यूज गैप डाउन के साथ हुई थी एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ही साढ़े तीन सौ पॉइंट तक रिकवर कर गया था एग्जैक्ट अपने ओपन प्राइस से, which is a very good sign because आप देख सकते हैं खुद ही स्टॉक कितना ज्यादा बुलिश है। और अब आप देख सकते हैं कि इसने एक डबल बॉटम पैटर्न एक क्रिएट करा, उसका इस लेवल से एक ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो आई थिंक ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर कल मार्केट स्टेबल या माइनर नेगेटिव या पॉजिटिव भी रहती है तो ये स्टॉक आउट परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। और जो जनरली जो इसके मेरे टारगेट्स हैं वो मेरे टारगेट्स एग्जैक्ट इस लेवल पे हैं जो कि यहां से ऑलमोस्ट 400 पॉइंट ऊपर है। यस, यहां से ये 400 पॉइंट ऊपर है। एंड डेफिनेटली गाइस अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूं, मेरे पास अनलिमिटेड ऑफ स्विंग ट्रेड्स होते हैं, अनलिमिटेड ऑफ स्विंग ट्रेड्स होते हैं, मैं प्रोवाइड नहीं करवा पाता बिकॉज आपके पास इतनी कैपिटल नहीं होगी वो ट्रेड करने में। आप पॉइंट समझ रहे हैं? फॉर एग्जांपल अगर मैं पांच STOCKS आप लोगों को देता हूं, पांच STOCKS में से हम लोग क्या देखते हैं कि यार मैंने दो स्टॉक दिए बट वो ज्यादा आप लोगों ने बाय कर लिया, फिर तीसरा दिया वो नहीं बाय कर पाए, पांच ऐसे करके मैंने दे दिए, तीन पे हमारे टारगेट्स अचीव हो गए, दो पे नहीं हुए, बट एक्चुअली में होता क्या है, आपने वही दो बाय करे हुए होते हैं जिस पे टारगेट अचीव नहीं होता।
सो इस वजह से मैं क्या कर रहा हूं, मैं आप लोगों को यहां पर स्विंग trading के भी सेटअप्स प्रोवाइड कराऊंगा, उसके बेसिस पे आपको बताऊंगा कि इंट्राडे के टारगेट्स भी क्या रह सकते हैं, कि आप अपना खुद का डिसीजन लेके ट्रेड कर पाए, कि आपको कहीं पर प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो, यहां पर अगर मैं इसके प्राइस की बात करूं, एक डबल बॉटम पैटर्न क्रिएट करा है, एक अपने अच्छे से रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट दिया है, जो कि पहले सपोर्ट था, ब्रेक करने के बाद रेजिस्टेंस बना, that resistance become support again, ठीक है। सो अब हमें करना क्या है, अगर इसका करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है 3830 पे, एंड अगर ये 38, 35, 36 के ऊपर निकलता है, we can go for a buy with a target of around 3860, ठीक है। 3860, 3870 तक आराम से जा सकता है, एंड आई थिंक कि आपको स्टॉक बढ़िया रिटर्न दे सकता है आने वाले टाइम पे। Let's move to our next stock that is CESC. CESC अगर आप देखेंगे, ये पर्टिकुलर स्टॉक देख सकते हैं कि एक चैनल के अंदर काम कर रहा है, एंड मल्टीपल बार आप देख सकते हैं जितनी बार इस पर्टिकुलर स्टॉक ने अपने रेजिस्टेंस को टेस्ट नहीं करा, अपने हायर लेवल को टेस्ट नहीं करा, उससे ज्यादा बार अपनी सपोर्ट लाइन को ही टेस्ट कर चुका है। अगर मैं यहां पर आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, आप यहां देख सकते हैं कि first time, second time, third time बहुत पास रेंज में, एंड उसके बाद देख सकते हैं कि ये डाउन साइड ही शिफ्ट हो रहा है। आप देख रहे हैं बिल्कुल डाउन साइड शिफ्ट हो रहा है। अब आप देखिएगा मार्केट आखिरी में क्या करी, मार्केट आखिरी में रिकवर करी, बट ये स्टॉक इन दी एंड पूरा नीचे जाके क्लोज करा है, which is a very negative sign for us, ठीक है। सो हमें करना क्या है, अगर ये लेवल ब्रेक होता है, यानी कि करंट प्राइस की बात करूं तो वो ट्रेड कर रहा है 589 रुपीस पे, 589 पे ट्रेड कर रहा है। अगर 588 या 587 ब्रेक करता है, we can go for a short, and I think कि यहां पर ये थोड़ा सा पोजीशन होल्ड कर सकता है। सो, मैं इसके टारगेट्स एक्सपेक्ट करूंगा 570 और 560 तक के, तो हम लोग सेफ बेट मान के चलते हैं 570 के आसपास हम लोग एग्जिट करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। So let's move to our next stock that is Britannia. Britannia ने बहुत बढ़िया एक ब्रेकआउट दिया है, as you can see it here. Britannia ने एक सिंपल रेंज का ब्रेकआउट दिया है, एक अपमूव, उसके बाद एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा एंड उसके बाद इसने एक क्लियर ब्रेकआउट इस लेवल से प्रोवाइड करवाया। ब्रेकआउट देने के बाद it gave a retest. Retest कहां दिया आप देख सकते हैं एग्जैक्ट जो कि पहले इसका रेजिस्टेंस हुआ करता था उसे जब ब्रेकआउट दिया। ध्यान से देखिएगा, सारी चीजें लर्निंग के ऊपर है, अगर आप समझ जाएंगे तो आपको मार्केट के अंदर मेरी नीड बिल्कुल नहीं पड़ेगी और अपने डिसीजन से आप खुद ट्रेड कर पाएंगे और वही आपको बनना है, ठीक है। देखिएगा यहाँ ये first time resistance, second time resistance, it gave a breakout, breakout दिया प्लस चैनल का भी ब्रेकआउट दिया, दो sign which gives a positive result. Breakout देने के बाद ऊपर गया, नीचे आया, एग्जैक्ट इस लेवल से दोबारा हम लोगों को एक बाइंग देखने को मिली, यानी कि that resistance become support after giving a retest, ठीक है। ये लाइन याद रखिएगा, that means the resistance become support after given a retest and bounced from that particular level, ठीक है। सो यहां पर हम लोग एक डेफिनेटली बाइंग बना सकते हैं और आई थिंक अगर आप लोग इस पर एक स्विंग trading भी करना चाहें तो मैं प्रेफर करूंगा कि आप कर सकते हैं। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 4200 तक के टारगेट्स मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं विद इन अ मंथ और टू, जो कि मुझे लगता है बहुत इजीली ये स्टॉक प्रोवाइड करवा सकता है। इस स्टॉक को भूलिएगा मत, अगर आप लोग रखना चाहते हैं आप डेफिनेटली रख सकते हैं। ओके, ओके, सो कैडिला की बात करते हैं, which is our next stock. ये पर्टिकुलर स्टॉक भी मैं सेलिंग पर्पस के लिए ही आपको दे रहा हूं। आप देख सकते हैं सबसे पहली बात तो एक अपर रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन जो कि एक बनती हुई आ रही है, अ, बहुत दूर से। एंड ओके, सो मैं यहां पर आपको दिखा देता हूं। आप एक चीज देखिएगा, यहां पर हम लोगों को एक आरएसआई का डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है। Let me show you here, ये देखिएगा ये एक अप मूव आ रही है। अ, ओके, आप देख सकते हैं एक अप मूव आई है क्योंकि प्रीवियस हाई को ब्रेक करा है तो मतलब हायर हाई बना है। बट अगर आप यहां पर देखेंगे आरएसआई के अंदर तो एक लोअर लो, लोअर हाई बना है, आप यहां क्लियरली देख सकते हैं। सो आई थिंक ये एक डाइवर्जेंस है। प्लस आप देख सकते हैं अपने रेजिस्टेंस लेवल पे ही था ये पर्टिकुलर स्टॉक। तो मैं आपको कहूंगा ये सेलिंग प्रेशर के लिए नहीं है, बट आप लोग कल इंट्राडे में सेलिंग कर सकते हैं। मेरा मतलब क्या है बोलने का कि लॉन्ग टर्म के लिए सेलिंग प्रेशर के लिए नहीं है कि यहां से अब हम लोगों को निकल जाना है। यस, एक छोटी सी डिप दे सकता है और वहां पर हम लोग बाय करने के मौके ढूंढेंगे, बट कल इंट्राडे के लिए आई थिंक ये एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी हो सकता है। करंट प्राइस की बात करें तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ये ट्रेड कर रहा है फाइव ट्वेंटी सेवन के आसपास। अगर 526 का लेवल ब्रेक करता है we can go for a short. I think चार पांच रुपए हमें बहुत इजीली इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर मिल सकते हैं। Last stock is Asian Paints. Asian Paints के अंदर अगर आप देखेंगे, kind of created a double bottom, double top, and double top में भी same type of situation, it created a higher top and in RSI it created a lower top, which is a very good divergence और डबल टॉप टाइप सिनेरियो भी बना है ऑफ कोर्स। और आप देख सकते हैं जो इसके लिए पहले सपोर्ट रेजिस्टेंस हुआ करता था, सॉरी, वो उसके लिए अब सपोर्ट बन चुका है। बट इवेंचुअली अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो हम लोग एक सेलिंग प्रेशर अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अगर मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं सो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट यहां तक आने के इसके पर्टिकुलर चांसेस बन सकते हैं। सो आई थिंक अगर इसका करंट प्राइस की मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट 2570 पे ट्रेड कर रहा है। अगर ये 2565 के नीचे जाता है we can go for a short. 10 से 12 रुपए हमें आराम से इस पर्टिकुलर स्टॉक पे इंट्राडे में मिल सकते हैं। ओके, सो आई होप मैंने आप लोगों को सेल साइड के बाय साइड के दोनों में रिकमेंड कर दिए होंगे। अब जहां पर आपको लेवल मिले आपको वहीं ट्रेड करना है, उसके अलावा आपको दूसरे स्टॉक के बारे में नहीं सोचना है। Okay, so let's move to Nifty and bank Nifty. Okay, so Nifty की तरफ आ चुके हैं हम लोग एंड आप यहां देख सकते हैं क्लियर हमें एक सपोर्ट देखने को मिला था on a early time frame and हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स को यहां पर निफ्टी का फ्यूचर बाय करवाया था अराउंड, अराउंड 14,300 के आसपास। ऑलमोस्ट हम लोगों ने 10 लॉट्स बाय करे थे, मतलब पर्सनली मैंने तो 10 लॉट्स बाय करे थे एंड उन लोगों को बोला गया था कि मिनिमम 2 मैक्सिमम 10 आप कर सकते हो।
ठीक है। सो यहाँ पर हम लोगों का टारगेट था ऑलमोस्ट 14,400, 4390 का, वो पूरा अचीव हो गया था एंड हम लोग अच्छे टारगेट्स के साथ बुक करके निकले। बट स्पेशली अगर मैं बताऊं तो मैं अभी भी होल्ड करके रखा हुआ कुछ लॉट्स, बट uh, मैं जनरली ज्यादा क्वांटिटीज एग्जिट कर चुका हूं। ओके, सो आप यहां देख सकते हैं क्या हुआ इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। Let me show you. Okay, आप यहां देख सकते हैं स्टॉक पे अगर आपको थोड़ा सा विजिबल हो, आ, मैं आपको यहां दिखाना चाहूंगा, ये एक रेजिस्टेंस सपोर्ट था, जब इसने ब्रेकआउट दिया that support become support support, दोबारा एक गैप डाउन के साथ नीचे आया और एक दोबारा सपोर्ट करके बाउंस करा है। I think which is a very good sign for us. And यहां पर आप देख सकते हैं कि इसने हैमर कैंडल फॉर्म करी है नीचे से एंड अपने सपोर्ट से। उसके बाद देखिएगा ये कंसोलिडेट करा, आप देख रहे हैं ये इसी लेवल के अंदर कम से कम चार घंटे कंसोलिडेट करा है एंड उसके बाद eventually it gave a very good breakout from this particular level, नीचे आया, it gave a retest and उसके बाद it bounce back again. I think it's a good sign. But यहां पर अगर आप देखेंगे एक छोटा सा माइनर सा हर्डल है जो कि शायद ये फेस कर सकता है, बट अगर ये लेवल भी ब्रेक होता है तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक अच्छे लेवल्स तक जा सकता है। अब बात आती है क्या ये पूरा रिकवर या ये जो गैप है इस गैप को फिल कर देगा। हम ये हमें इतनी दूर तक बारे में नहीं सोचना, हम बात करते हैं अगर ये ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो कहां तक जा सकता है। For that we will use a Fibonacci retracement, ठीक है। सो अब यहां देख सकते हैं हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी तभी जनरेट होगी जब ये इसको नहीं इस लेवल का ब्रेकआउट देगा। वो ये लेवल क्या है, अभी करंट प्राइस की बात करें तो fourteen thirty, fourteen thousand three sixty two पे ट्रेड कर रहा है। हम लोग बाय कर सकते हैं above 14,385 and I think the target should be around 14,450 जो कि हमारा 50% है एंड 14,500 जो कि हम थोड़ा दूर टारगेट सोच रहे हैं जो कि हमारा 61% है, ठीक है। बट अगर ये नीचे गिरना स्टार्ट होता है तो हमें किस तरीके से ट्रेड करना है, for that let me open a 15 minutes time frame for you. And यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं right now the stock is making a higher highs and higher lows formation. हमें ट्रेड तभी करना है जब ये particular index lower low lower high formation पे ट्रेड करना स्टार्ट करे, यानी कि अगर अपने इसने प्रीवियस लो को ब्रेक करा और नीचे गया और दोबारा ऊपर आता है तो ऊपर हम लोग एक सेलिंग प्रेशर के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, बट नॉट अगर ये ऊपर ऐसे डायरेक्टली नीचे फॉल करता है। सारी पॉइंट को समझेगा कि अगर आप मार्केट पे घुसो या मार्केट अगर खुले तो सीएनबीसी आवाज खोलने की जगह आप मेरा यूट्यूब चैनल खोल सकते हो और आपको पूरी इंफॉर्मेशन यहां पर प्रोवाइड हो जाएगी कैसा सर ने बोला था। Okay, let's move to bank Nifty. Bank Nifty के भी आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम टाइम इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा था। Let me show you this range as well.
और जैसी इस रेंज का ब्रेकआउट दिया ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोगों ने यहाँ पर 300 पॉइंट्स की एक मूवमेंट देखी, ठीक है। अभी भी मार्केट इस पर्टिकुलर स्टॉक की भी, भी बात करूं तो ये एक हायर लेवल्स पे ही ट्रेड कर रहा है, high rise and higher lows he formation कर रहा है। बट अगर हम लोग अब बात करते हैं टारगेट्स की, so for that you know कि हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, दैट इज फिबोनाची रिट्रेसमेंट। अब आप देख सकते हैं अगर ये ब्रेकआउट देता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 31,315 के लेवल को, अगर 31,315 के लेवल के ऊपर 15 मिनट की भी क्लोजिंग दे देता है, we can go for a buy with a target of 31,500। Okay, ज्यादा दूर की हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, ज्यादा फॉल की एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। ये जिस तरीके से इतना बड़ा फॉल आया है, शायद मार्केट कल एक आ, हम मान के चल सकते हैं कि शायद मार्केट एक इनसाइड कैंडल फॉर्म कर सकती है या एक रेंज बाउंड हो सकती है। सो उस बेसिस पे हम लोग ज्यादा लॉट मतलब ज्यादा प्राइस के ऊपर ट्रेड नहीं करके चलेंगे। सो आई होप मैंने आप लोगों को सारा कुछ समझा दिया होगा, प्रीवियस परफॉर्मेंस भी प्रोवाइड करवा दी होगी। मैं वीडियो स्टार्ट होते हुए आपको प्रीवियस परफॉर्मेंस भी पिछले डेट्स की प्रोवाइड करवाते रहूंगा। सो आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप इसी रिलेटेड से और वीडियोस रेगुलर बेसिस पे चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करेगा। Let's aim for thousand likes and definitely guys thousand likes आप लोग लेकर आइएगा। मैं और इस पे एडिशनल कंटेंट प्रोवाइड कराना स्टार्ट करूंगा इसी फाइव STOCKS के अंदर अंदर। सो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आप लोगों से वीडियो के एंड में। Bye bye.